Hello and good evening friends, आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में साइंस के Important Questions को डिस्कस किया जाएगा। सो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि दोस्तों ये क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं, एग्जाम्स में आपको हर बार ये क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। सो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो को अब शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, the pH of human blood is between. Human blood का पीएच का रेंज क्या होता है? बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इस क्वेश्चन को याद रखिएगा। तो पीएच होता है ह्यूमन ब्लड का 7.35 से लेके 7.45 के बीच में, ये रेंज याद रखिएगा। द स्वीटेस्ट शुगर इज, अगर ऑप्शन में आपको वहाँ पे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोस हो तो वहाँ पे जो आपको राइट आंसर टिक करना है वो करना है फ्रक्टोज। स्वीटेस्ट, सबसे स्वीटेस्ट शुगर कौन सा होता है? तो फ्रक्टोज होता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Flower colours are due to, जो फ्लावर में कलर्स होते हैं वो किसके प्रेजेंस की वजह से होता है? तो वो एंथोसाइनिन्स की वजह से होता है। इसके, इस केमिकल के प्रेजेंस की वजह से फ्लावर में कलर्स होते हैं। The largest gland in the human body is, हमारे शरीर में, इंसानों के शरीर में, ह्यूमन बॉडी में लार्ज, सबसे बड़ा ग्लैंड कौन सा है, लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है? तो दोस्तों लार्जेस्ट ग्लैंड है लीवर। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसे भी याद रखिएगा कि largest gland in the human body is liver. Number of bones in the human body, human body में नंबर ऑफ बोन्स कितने होते हैं? तो ये होता है 206। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। The yellow colour of the urine is due to the presence of, urine का येलो कलर क्यों होता है, मतलब येलो कलर जो यूरिन में हमें दिखता है वो किसकी प्रेजेंस की वजह से दिखता है? तो वो यूरोक्रोम के प्रेजेंस की वजह से दिखता है। So yellow colour of the urine is due to the presence of urochrome. Cell theory was propound by, cell theory किनके द्वारा दिया गया है? तो दोस्तों सेल थ्योरी दिया गया है दो साइंटिस्ट के द्वारा, स्लेडेन एंड स्वान। तो इन दोनों का नाम याद रखिएगा, क्या नाम है दोनों का? स्लेडेन एंड स्वान। तो या इनमें से एक का भी आपको कहीं ऑप्शन में दिखे तो उसको सही कर दीजिएगा। So cell theory was propounded by Schleiden and Schwann, दोनों साइंटिस्ट हैं, इनका नाम है। Rigidity of the cell wall is due to the, cell wall में जो रिजिडिटी होता है, रिजिड होता है सेल वॉल, आपने प्रॉपर्टी में जरूर पढ़ा होगा सेल वॉल, सेल वॉल के, तो क्यों होता है? तो वो लिग्निन के प्रेजेंस की वजह से होता है और यही सेल वॉल को रिजिड प्रोवाइड कर देता है, रिजिड, रिजिडिटी प्रोवाइड करता है। आगे बढ़ते हैं। For the pasteurization of milk by, by flash method milk is heated to a temperature of, यानी कि जब मिल्क का पेस्चराइजेशन हो रहा होता है, इस प्रोसेस में मिल्क को कितने डिग्री तक, अ, हीट किया जाता है? तो दोस्तों इस प्रोसेस में पेस्चराइजेशन ऑफ मिल्क के प्रोसेस में मिल्क को 72 डिग्री सेल्सियस पे हीट किया जाता है। Milk, cheese and eggs are the sources of which vitamin, यानी कि इन, इनसे हमें कौन से विटामिन मिलते हैं। तो दोस्तों मिल्क, चीज एंड एग्स से हमें vitamin A and vitamin D मिलता है। काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, याद रखिएगा। The vitamin which is generally excreted by humans in urine, यानी कि यूरिन के द्वारा कौन सा विटामिन जनरली ह्यूमंस एक्सक्रीट करते हैं, निकलता है मतलब बाहर। तो दोस्तों वो विटामिन है विटामिन सी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और याद रखिएगा, इसको भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। So the vitamin which is generally excreted by humans in urine is vitamin C. Glass is made up of the mixture of, यानी कि ग्लास जो है वो मिक्सचर है सैंड और सिलिकेट का। तो ये, ये भी याद रखिएगा कि glass is the mixture of sand and silicate. कौन से दो चीज़ों का मिक्सचर है? सैंड एंड सिलिकेट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। In vulcanization natural rubber is heated with, यानी कि वल्कनाइजेशन प्रोसेस में नेचुरल रबर को किसके साथ हीट किया जाता है? तो दोस्तों ये हीट किया जाता है सल्फर के साथ। आप कमेंट करके बताएंगे कि सल्फर का एटॉमिक नंबर कितना है और एटॉमिक मास कितना है, क्योंकि ये भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। The filament of an electric bulb is made up of, यानी कि जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उसमें जो फिलामेंट होता है वो किससे बना होता है? तो दोस्तों वो टंगस्टन वायर से बना होता है। सो राइट आंसर टंगस्टन होगा। ऑप्शन में अगर आपको टंगस्टन लिखा हुआ मिले सो आंख बंद करके टिक कर दीजिएगा, आपका राइट आंसर होगा। Most abundant metal in earth crust is, सबसे ज़्यादा हमें कौन सा मेटल मिलता है अर्थ क्रस्ट में? तो दोस्तों ये होता है एल्यूमिनियम। मोस्ट अबंडेंट मेटल है ये अर्थ क्रस्ट में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Rise of mercury in barometer indicates, mercury में बैरोमीटर में अगर मरकरी का लेवल राइज होता है तो वो क्या इंडिकेट करता है? तो दोस्तों ये इंडिकेट करता है फेयर वेदर। आपको ऑप्शन में होगा stormy weather, fair weather, hot weather, cold weather, तो वहाँ पे आपको फेयर वेदर पे टिक करना ये राइट आंसर है। So rise of mercury in barometer indicates the fair weather. Who is known as the father of nuclear science in India? India में फादर ऑफ न्यूक्लियर साइंस किसे कहा जाता है? तो दोस्तों ये डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि होमी जहांगीर भाभा से रिलेटेड कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है ये वाला क्वेश्चन, तो इसको भी आप याद कर लीजिए कि होमी जे भाभा यानी होमी जहांगीर भाभा को फादर ऑफ न्यूक्लियर साइंस कहा जाता है इंडिया में। Full form of DNA, so ये भी बहुत ही आम क्वेश्चन, कॉमन क्वेश्चन है, तो इसको भी कई बार पूछा जा चुका है। डीएनए का फुल फॉर्म होता है deoxyribonucleic acid. And what is the full form of RNA? तो दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। आरएनए का क्या होता है फुल फॉर्म? तो आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड।
फुल फॉर्म भी बहुत बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। सो और फुल फॉर्म जितने भी हैं अगर आपको दिखते हैं जहाँ भी आप याद कर लीजिएगा। ये ज़्यादा ये मतलब आपको बस पढ़ना है, रटना नहीं है, क्योंकि वहाँ पे आपके सामने ऑप्शन होगा तो आप टिक कर सकते हैं। Speed of light is, light की कितनी स्पीड होती है? तो दोस्तों ये होता है थ्री इंटू टेन का पावर एट मीटर पर सेकेंड। तो speed of light is three into ten का power eight metre per second. It is define as the capacity of doing work. ये किसका डेफिनेशन है? तो दोस्तों ये एनर्जी का डेफिनेशन है। Energy is defined as the capacity of doing work. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Which mirror is use as shaving mirror. दोस्तों अब ये मिरर से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा जाता है ये हर साल पूछा जाता है और आपको कई सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। सो दोस्तों ये क्वेश्चन तो आपको याद रखना है। Which mirror is use as shaving mirror, तो दोस्तों ये मिरर होता है concave mirror. So shaving mirror के तौर पे हम कॉन्केव मिरर को यूज करते हैं। And which mirror is use as black sorry back view mirror in vehicle, जो गाड़ियों में जो बैक व्यू मिरर होता है वो कौन सा मिरर होता है? तो वो होता है कॉन्वेक्स मिरर। और अगर पूछा जाए कि which mirror is use as looking mirror, तो दोस्तों लुकिंग मिरर का आंसर होगा प्लेन मिरर। तो याद रखिएगा कि सेविंग मिरर के तौर पे हम यूज करते हैं कॉन्केव मिरर को, और बैक व्यू मिरर व्हीकल्स में जो यूज करते हैं वो होता है कॉन्वेक्स मिरर। और अगर आपसे पूछे कि लुकिंग मिरर्स के तौर पे हम कौन सा मिरर यूज करते हैं, तो वहाँ पे हम normal mirror use, plane mirror use करते हैं। Vitamin A, D, E and K are which vitamin, यानी कि ये जो विटामिन है वो कौन से हैं, फैट सोल्यूबल है या वाटर सोल्यूबल है? तो दोस्तों vitamin A, D, E and K जो होते हैं वो फैट सोल्यूबल विटामिन होते हैं। विटामिन बी, सी ये वाले जो विटामिन होते हैं वो वाटर सोल्यूबल विटामिन होते हैं। और विटामिन सी यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट भी किया जाता है। तो दोस्तों इसीलिए हमें कहा जाता है कि विटामिन सी हमें जो उसका इंटेक है वो ज़्यादा लेना चाहिए as compare to vitamin D, E and K. Vitamin C जो है वो ज़्यादा मात्रा में हमें लेना चाहिए क्योंकि वो यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट भी बाहर भी निकलता है। और लास्ट क्वेश्चन है, it measures the atmospheric pressure, यानी कि किस इंस्ट्रूमेंट से हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करते हैं? तो दोस्तों ये हम मेजर करते हैं बैरोमीटर से। और फ्रेंड्स साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट के यूजेस पे एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना हुआ है, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप वो वीडियो भी जाकर देखिए, क्योंकि वहाँ पे जितने भी साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं like altimeter, barometer, binocular, calorimeter, तो इन तरीके के जो भी इंपॉर्टेंट साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट हैं और जो एग्जाम्स में जिनसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो वो सारे उस वीडियो में डिस्कस किए हुए हैं। सो वो वीडियो भी आप एक बार ज़रूर देखिए। और आज के इस वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट कंटेंट के साथ मैं फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।